हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज हम क्लासिफिकेशन को जो पहले पढ़ा था उसको ही कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे mastigomycotina sub division. Mastigomycotina sub division जो है डिवीज़न जो है यूमाइकोटिना जो पढ़ाया था उसका एक फर्स्ट पार्ट है सब डिवीज़न मैस्टिगोमाइकोटिना। कल बताया था कि मैस्टिगोमाइकोटिना जो है इसके अंदर मोटाइल स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है, इसको जूस्पोरिक फंजाई के नाम से भी इसलिए जाना जाता है। और इसके अंदर जो है माइसीलियम सिनोसाइटिक या समकोशिकीय प्रकार का होता है, ये भी आपको बताया था। और इसके अलावा इसको जो है स्पोरेंजिया जो होती हैं इसके अंदर वो भी सिनोसाइटिक प्रकार की मल्टी न्यूक्लिएटेड बहुकेंद्रकीय इसमें बनती है। एंसवर्थ ने जो है इसके अंदर जो वर्गीकरण में इसके कैरेक्टर्स बताए थे उसके अंदर जो मेन दो कैरेक्टर कल हमने पढ़े थे, एक तो हमने पढ़ा था इसमें जू स्पोर्स बनते हैं और दूसरा इसमें ऊ स्पोर बनते हैं। ऊ स्पोर मतलब निषिक्तांड, जो कि मोटी भित्ति वाला एक संरचना होती है जो कि लैंगिक जनन के पश्चात बनती है। mastigomycotina इसके अंदर जो है इसको क्लासेस के अंदर फिर हमने कहा था कि विभाजित करेंगे, तो इसके अंदर तीन क्लासेस के अंदर इसको विभाजित किया गया, काइट्रिडियोमाइसिटीज, हाइपोकाइट्रिडियोमाइसिटीज एंड ओमाइसिटीज। इसके अंदर से ओमाइसिटीज हमारे सिलेबस में फर्स्ट ईयर के सिलेबस में है, काइट्रिडियोमाइसिटीज और हाइपोकाइट्रिडियोमाइसिटीज आपके सिलेबस में अभी नहीं है। तो हम जो है इसके मैस्टिगोमाइकोटिना के सामान्य लक्षणों को थोड़ा विस्तार से पढ़ेंगे कि ये जो है मैस्टिगोमाइकोटिना में किस तरह के फंजाई को संग्रहित किया गया है। जो स्पोर्ट्स के बारे में बता दिया, इसेक्टिव स्ट्रक्चर के बारे में बता दिया कि इसके अंदर जो है माइसीलियम जो होता है अनब्रांच्ड ब्रांच्ड तो शाखित तो होती है, होता है, शाखाएं तो इसमें होती है, लेकिन इसमें पट नहीं होते हैं और असप्टेड या पटहीन ये होता है और समकोशिकीय या सीनोसाइटिक होता है ये। तो इसमें जो है तंतु जो है वो सरल प्रकार के होते हैं और तंतु जो है यूनिसेलुलर या मल्टीसेलुलर तंतु जो कि हाइफा कहलाते हैं इसमें पाए जाते हैं। तो फंगस कोई भी होगी वो तंतुओं के रूप में होगी तो उस दिखाई देती है मॉर्फोलॉजी उसमें आकार के अंदर, उनको हाइफी कहते हैं। बहुत सारे फंगस के तंतु मिलकर एक जाल बनाते हैं जिसको कि माइसीलियम कहते हैं। अब इसके बाद में जो है यह बहुत ही प्रिमिटिव प्रकार है मैस्टिगोमाइकोटिना, आद्य होलोकार्पिक प्रकार के ये होते हैं।
कुछ ऐसे भी mastigomycotina में सदस्य हैं, हालाँकि जो फंगस होती है उसमें राइजोइड्स नहीं पाए जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे मेंबर्स हैं जो कि राइजोइड्स की तरह दिखाई देते हैं। इनमें जनन जो होता है वो असेक्सुअल जनन भी होता है और सेक्सुअल जनन भी पाया जाता है। लैंगिक और अलैंगिक दोनों प्रकार के जनन इनमें पाए जाते हैं। असेक्सुअल जनन जो होता है वो बीजाणुओं के द्वारा होता है और बीजाणुओं का निर्माण विशेष प्रकार की संरचनाओं में होता है। इन संरचनाओं को स्पोरेंजिया कहते हैं। कुछ सदस्यों में जो है स्पोरेंजिया के अतिरिक्त कोनिडियोफोर बनते हैं और इन कोनिडियोफोर के ऊपर जो है चैन में या एक कोनिडियाफोर के ऊपर एक ही कोनी जो है गोल या ओवल या पेपिला के आकार की संरचना लग जाती है, जिसको कि कोनिडिया कहते हैं। इसके जो जूस्पोर्स होते हैं और वो ये जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी बनते हैं और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी बनते हैं। इसके अलावा कुछ जातियों में अचल बीजाणु अप्लेनोस्पोर्स भी देखने को मिलते हैं, लेकिन मुख्य कैरेक्टर इसका क्या है कि इसमें जूस्पोर्स पाए जाते हैं। ये mastigomycotina की खासियत है जो कि अन्य किसी भी सब डिवीज़न के अंदर नहीं पाई जाती। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यह ऊगैमस प्रकार का होता है या आइसोगेमस प्रकार का होता है। आइसोगेमस होता है तो मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो एक जैसे दिखाई देते हैं, और ऊगैमस होता है तो मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स नर और मादा जननांग अलग-अलग प्रकार के दिखाई देते हैं। मेल सेक्स ऑर्गन्स नर लैंगिक अंगों को एंथेरिडियम तथा मादा लैंगिक अंगों को ऊगोनियम कहते हैं। लैंगिक जनन में सबसे पहले साइटोप्लाज्म जो होता है मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स का, उनका विलयन होता है, जिसको कि प्लाज्मोगैमी कहते हैं। लिखा हुआ है यहाँ पर प्लाज्मोगैमी। प्लाज्मोगैमी का मतलब साइटोप्लाज्म का जुड़ना। उसके पश्चात कैरियोगैमी लिखा है। कैरियोगैमी मतलब मेल और फीमेल दोनों के न्यूक्लियस केंद्रकों का आपस में जुड़ना। और तीसरी अवस्था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर होती है मियोसिस या अर्धसूत्री विभाजन। जो इसके मेल सेक्स ऑर्गन्स हैं वो भी अगुणित प्रकार के होते हैं। फीमेल सेक्स ऑर्गन एंथेरिडियम और ऊगोनियम दोनों ही अगुणित प्रकार के होते हैं। प्लाज्मोगेमी और कैरियोगेमी जब इनमें होती है तो ये टू एन या डिप्लोइड अवस्था के अंदर परिवर्तित हो जाते हैं।
तो इसके बाद पुनः इनको अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा अगुणित अवस्था में परिवर्तित किया जाता है। तो इस तरह से इसकी लाइफ साइकिल के अंदर प्लाज्मोगैमी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब होगा तो प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी और मियोसिस, कोशिका द्रव्य लयन, केंद्रक लयन और अर्धसूत्री विभाजन, ये तीन अवस्थाएँ आवश्यक रूप से दिखाई देंगी। इसके बाद जब ये कैरियोगैमी हो जाती है तो ये एक थिक वाल्ड स्पोर के रूप में मेल सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं एंथेरिडियम वो नष्ट हो जाता है और फीमेल सेक्स ऑर्गन बड़ा हो जाता है और इसके अंदर एक टू एन केंद्रक, एन का मतलब होता है अगुणित, टू एन मतलब द्विगुणित डिप्लोइड केंद्रक हमें दिखाई देता है, जिसको, जिस संरचना के को चारों ओर से, जिसमें कि टू एन संरचना को चारों ओर से एक थिक वॉल से वॉल घेरे हुए रहती है, इस संरचना को ऊस्पोर कहते हैं। और इसके ऊस्पोर जो होते हैं वो लंबे समय तक जो है पड़े हुए रह सकते हैं, जो सॉइल के अंदर सरवाइव कर सकते हैं, सुषुप्त अवस्था में रह सकते हैं। ये तो थे mastigomycotina जो सब डिवीज़न है उसके जनरल कैरेक्टर। अब हम पढ़ेंगे कि हम ऊमाइस mastigomycotina सब डिवीज़न है, जिसमें कि हमने कहा कि जो स्पोर्ट्स और ऊ स्पोर्ट्स हर पादप में पाए जाएँगे, हर फंजाई के अंदर इसके मेंबर में होंगे। इन्हें हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। तो इनका क्लासिफिकेशन तीन भागों में बताया किया गया है, काइट्रिडियोमाइसिटीज, हाइपोकाइट्रिडियोमाइसिटीज और ऊमाइसिटीज। काइट्रिडियोमाइसिटीज काइट्रिडियोमाइसिटीज जो है ये जलीय अवस्था में अधिकतर पाए जाते हैं और इनमें केवल एक ही फ्लैजिला, एक स्पोर के साथ में एक फ्लैजिला पाई जाती है। इसको पढ़ाने के बाद में मैं आपके व्हाट्सएप के ऊपर एक स्लाइड शेयर करूँगी, आप डायग्राम्स उसमें से देखेंगे और आपको पता चलेगा कि किस तरह से ये विभाजन हुआ है। तो इसकी जो वॉल होती है वो काइटिन की बनी हुई होती है। इसका उदाहरण है सिनकाइट्रियम। जलीय जलीय अवस्था के कारण ये जल में पाए जाते हैं, इसलिए इनको अलग क्लास में विभाजित करना पड़ा काइट्रिडियोमाइसिटीज में। हाइपोकाइट्रोमाइसिटीज नेक्स्ट जो है, इसके अंदर भी ये भी जलीय होते हैं, लेकिन इसके अंदर जो है काइट्रिडियोमाइसिटीज में हमने पढ़ा कि सॉरी मैं बताना भूल गई, एक फ्लैजिला होता है जूस्पोर में जो कि पीछे की तरफ लगा हुआ रहता है, जबकि हाइपोकाइट्रिडियोमाइसिटीज में भी होता है लेकिन ये अग्रभाग में लगा हुआ होता है और इसकी भित्ति काइटिन एवं सेल्यूलोज से बनी हुई होती है, जबकि काइट्रिडियोमाइसिटीज में भित्ति केवल काइटिन की बनी हुई होती थी।
नेक्स्ट हमारा जो है वो है ओमाइसिटीज़, जिसका कि मेंबर एल्ब्यूगो हमारे सिलेबस में भी है। इसमें जो स्पोर्स होंगे, जो स्पोर्स ये द्विकशाभिकाएँ होंगी, इसमें बाईफ्लैजिलेटेड होंगे, मोटाइल होंगे, कोशिका भित्ति इसमें केवल सेल्यूलोज की बनी हुई होती हैं। तो इन तीनों ग्रुप्स के अंदर अब आपने क्लासेस के अंदर आपको पता चला कि कुछ ना कुछ हैं, असमानताएँ हैं, जिनके के कारण हमको mastigomycotina के मेंबर्स को तीन भागों में विभाजित करके अध्ययन करना पड़ा। तो अब जो बच्चा एल्ब्यूगो का क्लासिफिकेशन पूछ रहे थे जो बच्चे की क्या होता है, शायद अब उनको समझ में आ गया होगा। सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे इसको, माइकोटा डिवीज़न, किंगडम माइकोटा। उसके बाद में मैंने बताया था कि डिवीज़न होता है यूमाइकोटिना, फिर सब डिवीज़न हो गया इसका mastigomycotina, फिर इसके बाद में हम क्या लिखेंगे इसकी क्लास ओमाइसिटीज। तो इस तरह से इसका जो है ये एल्ब्यूजिनेल्स ऑर्डर हो जाएगा। ये कभी मैंने अभी नहीं पढ़ाया, एल्ब्यूगो में पढ़ा दिया था पहले एल्ब्यूजिनेल्स। तो ये आपका इसका एल्ब्यूगो इसके सिलेबस में है और काइट्रिडियोमाइसिटीज और हाइपोकाइट्रिडियोमाइसिटीज के मेंबर्स हमारे सिलेबस के अंदर नहीं हैं। इसके बाद में हम इसकी जो क्लास ओमाइसिटीज़ हमारे सिलेबस में है उसके जनरल कैरेक्टर्स को थोड़ा सा और विस्तार से पढ़ लेते हैं। <clears throat> ये जो होते हैं स्थलीय होते हैं ओमाइसिटीज़ के सदस्य। इसको उदाहरणतया पर्नोस्पोरेल्स, सेप्रोलिग्नियल्स या ओ या एल्ब्यूजिनेल्स आदि जो है इसके अंदर पाए जाते हैं। और इसमें जो असेप्टेड होते हैं, सिनोसाइटिक होते हैं, जो कि mastigomycotina का मुख्य कैरेक्टर है, वो उपस्थित रहेगा। ये जो है इसके अंदर जो फ्रूटिंग बॉडी होती है यूकार्पिक होती है, पर कुछ सदस्य होलोकार्पिक प्रकार के भी होते हैं। इसके पश्चात इसकी जो भित्ति होती है, हमने ऊपर पढ़ा, सेल्यूलोज की बनी हुई होती है और काइटिन इसमें अनुपस्थित होता है। जनन अलैंगिक व लैंगिक दोनों विधियों से होता है। अलैंगिक जनन के अंदर बताया कि जो है कोनिडियोफोर और कोनिडिया बनते हैं और जो स्पोर बनते हैं, जो स्पोर, उनमें पार्श्व साइड में दो फ्लैजिला उपस्थित होते हैं। कुछ सदस्यों में एक ही प्रकार के चल बीजाणु बनते हैं जो कि सीधे ही अंकुरित होकर नया फिलामेंट बना लेते हैं। इनको मोनोप्लांटिक कहते हैं और मोनोप्लेनेटिज्म कहते हैं। कुछ सदस्यों में दो प्रकार के चल बीजाणु बनते हैं, इन्हें डाइप्लेंटिक कहते हैं और ये डाइप्लेनेटिज्म कहलाता है। तो प्राइमरी जूस्पोर्स तथा ये चल बीजाणु प्राइमरी जूस्पोर्स तथा सेकेंडरी जूस्पोर्स कहलाते हैं।
प्राइमरी जूस्पोर्स जो होते हैं वो नाशपाती के आकार के तथा अग्र कशिका युक्त होते हैं, जबकि जो द्वितीय होते हैं वो किडनी के आकार के होते हैं और उनमें पार्श्व साइड में जो है फ्लैजिला होती है। तो ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि मोनोप्लेनेटिज्म या मोनोप्लेंटिक और डाइप्लेंटिक क्या होते हैं। तो मोनोप्लेंटिक क्या होगा जिसमें एक ही तरह के जूस्पोर्स बनते हैं, और डाइप्लेंटिक क्या होगा जिनमें दो प्रकार के जूस्पोर्स बनते हैं। तो इसके बाद में हम जो है ये पैरासाइट के रूप में, परजीवी के रूप में जब किसी प्लांट के ऊपर उपस्थित रहते हैं तो ये स्पोरेंजियोफोर्स भी बनाते हैं और ये जो है इसके ऊपर कोनिडिया का निर्माण भी होता है। फिर उनसे जो है कोनिडिया के अंदर या स्पोर्स जो बनते हैं उसके अंदर फिर इनमें जूस्पोर्स का निर्माण होता है। जूस्पोर्स जर्म ट्यूब के द्वारा अंकुरित होकर फिर से प्लांट के अंदर चला जाता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जैसा कि पहले ही बताया कि इसमें ऊस्पोर बनता है, तो इसको कहते हैं ऊगैमस प्रकार का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें पाया जाता है। एक और ख़ास बात इसमें ये होती है कि इसमें निषेचन एक जर्म ट्यूब के द्वारा होता है। सब में ये जर्म ट्यूब नहीं बनती, लेकिन ये mastigomycotina का जो ऊमाइसिटीज़ है इसमें जर्म ट्यूब पाई जाती है, जिसके द्वारा जो है इसके अंदर जो है फर्टिलाइजेशन या निषेचन की क्रिया होती है। और लैंगिक जनन में विश्राम अवस्था मैंने बताया था पहले भी कि मोटी भित्ति वाला स्पोर बनता है, इसलिए ये विश्राम अवस्था में लंबे समय तक डॉर्मेंट अवस्था में रह सकता है। इसके बाद में जो है इसमें पीढ़ी एकांतरण पढ़ा जाता है। इसके अंदर जो है ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है, पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है, क्योंकि इसमें जो जूस्पोर्स बनते हैं वो एन प्रकार के हैप्लोइड प्रकार के होते हैं और ऊस्पोर जो बनता है वो डिप्लोइड प्रकार का होता है। तो इस तरह से इसकी लाइफ साइकिल में अगुणित अवस्था और द्विगुणित अवस्था एकांतरित रूप में चलती रहती है, इससे पीढ़ी एकांत जाता है। ये जो है एल्ब्यूगो की जब लाइफ साइकिल पढ़ाई थी वहाँ पर भी आपको पढ़ा दिया था, कोनिडियोफोर भी बताए थे वहाँ पर, कोनिडिया भी बताए थे वहाँ पर। तो ये जो है अब इसके बाद में इसको चार भागों में विभाजित किया गया है, सेप्रोलेग्नियल्स, लेप्टोमिटेल्स, लेजिनिडेल्स, पर्णोस्पोरेल्स। इनमें से केवल पर्णोस्पोरेल्स ऑर्डर ही हमारे सिलेबस के अंदर है, बाकी सदस्य हमारे सिलेबस के अंदर ऑर्डर्स नहीं है। तो पर्णोस्पोरेल्स जो होता है इसके अंदर जो है माइसीलियम जो है पहले बताया वैसा ही होता है, इस और सेलवाल भी पहले जैसे बताया वैसे ही रहेगी। अलैंगिक जनन में जो है इसमें गोल नाशपाती के आकार के स्पोरेंजियोफोर्स पाए जाते हैं और उन स्पोरेंजियोफोर्स के ऊपर जो है स्पोरेंजिया पाए जाते हैं तथा चल बीजाणु किडनी के आकार के बाईफ्लैजिलेटेड संरचनाएँ होती हैं। लैंगिक जनन ऊगैमस प्रकार का होता है। तो इस तरह से जो है ये इसके कैरेक्टर्स हैं पर्नोस्पोरेल्स के। फिर इन्हें जो है फैमिलीज़ के अंदर आगे बांटा जाता है। तो फैमिलीज़ जो है कई हैं स्कूल के अंदर, सॉरी इस ऑर्डर के अंदर बहुत सारी फैमिलीज़ हैं। एल्ब्यूजिनेसी फैमिली आपके सिलेबस में है, केवल इसी को ही हम पढ़ेंगे। ऑब्लिगेट पैरासाइट होती है ये, एल्ब्यूजिनेसी के मेंबर्स जो है एल्ब्यूगो इसमें आता है और ये ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है। और जो कोनिडियोफोर होता है उसके ऊपर बहुत सारे कोनिडिया चैन में लगे रहते हैं। सबसे नीचे जो होता है वो नया बनने वाला कोनिडिया होता है और सबसे ऊपर जो होता है सबसे ओल्ड कोनिडिया होता है, पुराना। तो इसको बेसिपिटल सक्सेशन या तलाभिसारी क्रम में कोनिडिया पाए जाते हैं कहते हैं। तो ये है आपका mastigomycotina का वर्गीकरण। और जो है नेक्स्ट क्लास में फिर हम इसके बाद आगे जो है वो वर्गीकरण के बारे में और जानेंगे।